Hi everyone, you are watching serial Siyapaa Kumkum Bhagya के आज रात के एपिसोड की शुरुआत में Rv कहेगा कि कब गुंडों ने उन्हें राइट्स में अटैक किया और गुंडे Purvi को अटैक कर रहे थे। दादाजी कहते हैं कि Purvi ठीक तो है। तभी हरलीन कहती है कि हाँ हाँ दादाजी, ये वही लड़की है जिसने आपकी जान बचाई थी। हरमन कहता है तो फिर? Rv कहता है कि मैं उसे बचाने गया और सब कुछ बताता है। वो कहता है कि हमारे ऊपर उंगलियां उठाई गई, सब लोग हमारे बारे में उल्टा सीधा बोल रहे थे, मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो ऑनेस्ट है, वो ट्रूथफुल है और वो प्योर है एकदम गंगा की तरह, इसलिए मुझे उसके लिए बहुत बुरा फील हुआ। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाया, इसीलिए मैंने सोचा कि लोग उसे डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं सिर्फ मेरी वजह से, इसीलिए उसके कैरेक्टर पर उंगली उठा रही हैं, उसके कैरेक्टर पर दाग लगा रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि वो मेरे साथ थी और सिर्फ मेरी वजह से उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, इसीलिए मैंने। तभी सब पूछते तुमने क्या? हरलीन कहती है बोलो तुमने क्या? Rv कहता है मैंने उसकी मांग में सिंदूर भर दिया। दादाजी स्माइल करते हैं। जसबीर बाहर आता है लॉकअप से और उसके बाद जेल मिल, बेल मिल जाती है उसको। इंस्पेक्टर से कहता है कि अब आपको सुपीरियर समझ आएगा कि कैसे पेंट वॉल की थी मैंने और लॉकअप का जो कलर है वो भी चेंज कर दिया। अगर आप मुझे वापस यहाँ लाना चाहते हैं तो मैंने जो कहा है उस पर गौर कीजिएगा क्योंकि आपके जेल के अंदर की जो डिज़ाइन है, जो कलर है वो अच्छा नहीं है। वो कहता है कि यहाँ पर बहुत सारे मॉस्किटो भी हैं। इधर वो दिखाया जाता है किसी को देख रहा है और शेरा से कहता है भूषण जी यहाँ पर ऐसे गार्ड की तरह क्यों खड़े हैं जैसे वो एक अकाउंटेंट हो। तभी भूषण कहता है कि आपके फादर अब नहीं रहे। भूषण कहता है कि Purvi भाभी एंड Rv अब एक दूसरे के साथ हैं। Rv ने उनकी मांग भर दी है और अब उन्होंने उनसे शादी भी कर ली। जसबीर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है उस पर उसे पीटना शुरू करता है। भूषण कहता है अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप ये वीडियो देख लीजिए। Rv यहाँ पर उसकी मांग भर रहा है और वो ये देखकर कि गुस्से में आ जाता है, फ़ोन फेंक देता है। Rv अपनी फैमिली से कहता है कि I know आप सब शौक हैं, लेकिन ये स्टेप अब मैंने ऐसा लिया है जिससे मैं पीछे नहीं हट सकता और मुझे ये वादा निभाना होगा। दादी कहते हैं हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इवन तुम अपनी पूरी जिम्मेदारी फुलफ़िल करो और हम भी अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। वो कहते हैं बेटा हम तेरे साथ हैं। उसकी फैमिली कहती है हम सारे अरेंजमेंट कर देंगे तुम्हारी शादी के। विक्रांत कहता है हाँ ऑब्वियसली ये तो Rv की शादी है तो सब कुछ हम ऐसे थोड़ी ना करेंगे और आप अकेले कैसे करोगे। दादाजी कहते हैं नहीं आप लोग भी मेरी हेल्प करोगे। तभी वो कहते हैं दादी और हरलीन से कि जाओ चलो भाई शॉपिंग पर चलो, हमें हैंडल करने दो केटरिंग वगैरह, क्योंकि तुम तो गुड कुक हो तो तुम सब संभाल लोगी। हरमन कहते हैं मैं क्या करूं, मैं क्या ढोल बजाऊं? दादाजी कहते हैं कि नहीं, तुम मेरे साथ चलोगे, मेरा सारा काम करोगे। और वो कहते हैं कि हाँ, मैं तुम्हें सारी देखूंगा कि काम सही से हो रहा है कि नहीं और तुम में कितनी कैपेबिलिटी है। युग कहता है और मैं क्या करूं? दादाजी कहते हैं कुछ नहीं। युग कहता है कि ऐसा नहीं है, मेरे भी तो भाई की शादी है, मुझे भाई का बेस्ट मैन बनना है। दादाजी कहते हैं तो, तो उसके पीछे बैठ। वो कहता है कि शादी एक दो नहीं बल्कि करोड़ में होनी चाहिए और बल्कि आप कह सकते हैं कि शादी को तो ऑस्कर जितने लोगों के साथ सेलिब्रेट करना चाहिए। तभी RV से कहा जाता है कि तुम Purvi की मम्मा को बुलाओ। RV कहता है कि मेरे पास उनका नंबर नहीं है। युग कहता है लेकिन तुम्हारे पास Purvi का नंबर तो है ना, उसको फ़ोन करो। दादाजी कहते हैं हाँ, हमारे पास लैंडलाइन नंबर भी है। तभी वो कहते हैं कि मैंने देखा था अपने दिल से कि ये रिश्ता होगा और इसीलिए मैं हमेशा सारी इन्फॉर्मेशन रखता था। हरमन कहते हैं अब ये थ्रैश कौन है? दादा कहते हैं युग यहाँ मुझे Purvi का नंबर दो, मैं खुद अपने कुंग फू फ्रेंड्स के बेटे के साथ में टेलीकॉम इंडस्ट्री में रहा हूँ और Purvi का लैंडलाइन नंबर मैंने वहीं से निकाला ताकि मैं उसकी फैमिली से बात कर सकूँ। वो एक बहुत ही अच्छे आदमी हैं हमारी फैमिली में से। हरमन तभी उसे कॉल करने के लिए कहते हैं। हरमन कहते हैं कि हमें सबसे पहले बात करनी चाहिए। दादाजी कहते हैं कि यस, हम डायरेक्टली ऐसे बात करेंगे और वो फ़ोन मिला देते हैं, कहते हैं बज रहा है। विशाखा जैसे कॉल उठाने वाली होती है तभी अशोक उसे रोक देता है और कहता है कि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये कॉल RV के घर से है। वो कहता है कि हमने RV की आंखों में सच्चाई देखी थी। तभी जो भी गुड है वो अच्छी अच्छी बातें कहता है, Purvi एकदम सही है, उसके शब्द मेरे दिल को छू गए। तभी वो कहता है कि I am sure कि RV के यहाँ सही होगा, Purvi सच में बहुत अच्छी है, ऑनेस्ट है, ट्रूथफुल है और ये कॉल ज़रूर देखना तुम उसी के लिए होगा। विशाखा Prachi से कहती है तुम उठाओ। Prachi कॉल पिक करती है और उनको ग्रीट करती है। दादाजी कहते हैं तुमने मुझे पहचाना? Prachi कहती है नहीं। दादाजी कहते हैं कि तुम मुझसे मिली हो, क्या तुम Purvi की माँ हो? वो कहती है, वो कहता है कि मैं RV का दादा बोल रहा हूँ। Prachi कहती है चरण स्पर्श दादाजी। दादाजी कहते हैं कि जो भी कुछ हुआ आप सबके सामने वो हमें नहीं पता था और ना ही हमारे सामने हुआ, लेकिन मुझे प्राउड है अपने RV पर। वो कहते हैं कि RV ने कन्विंस कर लिया है हम सबको और हमने एक और राइट कदम उठाने का फैसला लिया है। हम इन सारी चीज़ों को एक गुड नोट पर एंड करना चाहते हैं और जैसे RV हमारी ज़िंदगी है, अब Purvi आपकी ज़िंदगी है, तो अब हम इन दोनों के लिए राइट डिसीजन रहेंगे। Prachi कहती है जी। दादाजी कहते हैं I wish कि मैं RV को आपके पास भेज सकता और Purvi को उसके साथ भेज सकता। RV और Purvi एक दूसरे को जान लें डिनर डेट पर, सो that वो दोनों अपनी पसंद नापसंद के बारे में बात कर लें। मैरिज डिसीजन जो है मैरिज का वो लाइफ टाइम डिसीजन होता है, इसीलिए युग Purvi के नंबर पर हमने कॉल करने का फैसला लिया ताकि आप पूछ लें और आप कॉल स्पीकर पर डालिए। Prachi कहती है कि ठीक है।
Purvi call pick करती है और वो कहती है स्पीकर पे हैं आप। दादाजी इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि मैं Rv का ग्रैंडफादर हूँ, मैं तुम दोनों को एक डिनर डेट पर भेजना चाहता हूँ। वो Purvi से कहता है कि क्या तुम Rv के साथ नौ बजे जाओगी? वो कहती है कि मेरी फैमिली कल आपसे मिलेगी। Prachi परमिशन दे देती है Purvi को। दादाजी कहते हैं Prachi ने भी परमिशन दे दी है। Purvi यस कहती है। दादाजी कहते हैं मेरी ब्लेसिंग्स तुम्हारे साथ हैं, जो भी तुम्हारा फैसला होगा। विशाखा कहती है कि तुम क्या पहनोगी? जसबीर वीडियो देखता है, शीरा से कहता है कि तुम आओ मेरे साथ, अब मुझे इसका ठिकाने लगाना होगा। इधर वो कहता है कि ये सब कुछ कब कैसे हुआ, मुझे पूरी डिटेल चाहिए। जसबीर कहता है कि मैं जब जेल में था मुझे इतना सफोकेटेड फील लग रहा था ना कि मैं बाहर जाना चाहता था। चाचा जी कहते हैं कि ठीक है गार्ड्स, तुम भी जसबीर के साथ जाओ। इधर विशाखा कॉल करती है Purvi को और कहती है इट्स एट फिफ्टी फाइव, क्या तुम रेडी हो? दिया वहाँ आती है, विशाखा कहती है Purvi तुम अभी रेडी नहीं हो। Purvi वहाँ आती है, विशाखा कहती है खुशी से कि डेस्टिनी आपके साथ एकदम अच्छा करती है और वैसे भी तुम्हें देखो कितना अमीर बंदा मिला है। तभी वो कहती है कि हाँ वो बहुत ज़्यादा रिच है और अगर उसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं होगी क्या तुम्हें ऐसा लगता है? तभी वो कहती है कि हाँ उसने इस तरीके से शादी अनाउंस कर दी, उससे इतना करेजियस स्टेप उठाया तो लगता है वो सिंगल ही होगा, लेकिन तुम एकदम बेवकूफ़ लड़की की तरह वहाँ मत बैठ जाना। जब डेट पर जाओगी तो अच्छे से इधर उधर देखना और देखना कि क्या वो अच्छा लड़का है भी नहीं, अदरवाइज़ हम उसे डिवोर्स दे देंगे। और Purvi उसे देखती रह जाती है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि क्या होता है इनकी लव स्टोरी का। फिलहाल तो ऐसे मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।